नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागज है आज मैं आप लोंग के साने फिट से एक नाश्टेक की रसी पिलाई हूं गेहूं के आटे का यह नाश्टा बहुत ही है और बहुत ही ठेश्टी है एक बार आप इस रसीफी को जरूर ट्राई किजिएगा बच्चो इस नाश्टे को बनाने के लिए यहां पर मैंने लिया है एक मिक्सिंग बावल और इसमें आट करेंगे एक कप गयों का आटा जो रोटी बनाने वाला आटा है वही उसी का हमारी नाश्टा बना रहे हैं और आधा कप पिसी हुई चीनी आट करेंगे और इसी हम और भी इसक उसलिए का पावड़र रैट करेंगे इसे बहुती नाश्टी का फ्लेवर जो इलाची का फ्लेवर में बहुत ही टेश्टी हाता है ये मीठा चिला खाने में बहुत ही अब इसे बच्चों को दही के साथ सब कर सकते हैं तो दिखे इसे हम पहले अच्छे से पुरी ड्राइं डुरी ड्रीडियंस को अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा ठोड़ा पानी डाल कर इसका हम पतला सा भोल जैसे आप डोसे के लिए गोल बनाते ने बस उसी तरह का ग इसे ही चाहिए बिल्कुल इस तरह की consistency हमें चाहिए ज्यादा पतला मत किजेगा और इसको अच्छे से 2-3 मिनट तक हम फेड लेंगे जितना इसे हम जितना फेटेंगे उतना ही हमारा नाश्ता है बहुत ही बनेगा तो देखिए दोस्तों मैंने 2-3 मिन तक अच्छे से फेड कर इसको ठक कर दस मिनट के लखना है दस मिनट में आटा जो आप फुल जाएगा तो नाश्ता और भी बहुत ही परफेक्ट बनेगा दस मिनट के बाद मैंने डखन खोला और आप देख सकते हैं आटा फुलन और लास्ट वाला दूस बच्चे पीते भी नहीं है तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं मैं पहले भूल गई थी तो अभी मैं इसको डाल कर इसका कंसिस्टेंसी एड़ेस्ट कर लूँगे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो इसका हमें ने जादा पतला भूस तायार करना है ने जादा मोटा कुछ तो मैं आपको बाद में बताऊंगी किसकी कंसिस्टेंसी हमें किस तरह की चाहिए अच्छे से देखिए मिक्स कर दिया है और फाइनल कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की है तो चलिए हमारा अब इसमें हम एक चुटकी सोडा डालेंगे खाने का जिसस जाए से घी को कर देंगे स्प्रेड और एक से दो चमच इसमें हम आड कर देंगे और इसको अच्छे से इसको हमें ज्यादा पतला नहीं करना है अगर आप लोह की तवी बना रहे हैं तो थोड़ा से मोटाई में रखिएगा मैं तो यह चीपकने लगते हैं तो थोड़ी सी के बाद इसको अलट प्लेट कर अच्छा सा सेक लेंगे तो आपको आज की ये मिठे चीली की रेसिपी कैसी लगी ममेंट करके जरूर बताएगा और ट्राइज जरूर कीजिएगा दोस्तों बच्छों को बहुत ही पसंद आएगा आज कर बच्छों की चुटिया चल रही है आ इसको निकाल देते हैं और इसी तरह सभी नाश्टे को बना कर तयार कर लिए देगा तो फिट से वापस घीडा लिए और घीडा लिए और घीट जो अपने एक से दो चमज हमें ख़लाना है और जब नीचे से सीख जाएगा तो ऊपर से थोड़ा सा घी और लगा देना है और उसके बार इसको हम प्रट करके दोनों से अच्छा क्रस्पी होने जब खाय कर लेने हैं यह नास्ता बहुत ही सौट बनता है और उस खाने में अच्छा लगता है ऐसे बच्चों को नास्ता बहुत ही पसंदाता है और यहां पर सब्सक्राइब कर लिएगा प्रेंद करना मजूल ओले गाँ चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा है तो प्लेज सबस्क्राइब कीजिएगा पैल आइकन को प्रेस करना मन भूलेगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालो उसकी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए तो देखिए यहां पर हमने सभी नाश्टे को कर लिया है तैयार चीला हमारा बन चुका है तो पहुत ही सौप अपना देख सकते हैं बिलकुल सौप्ट सा मारा चीला पर्फेक बन कर तयार हो गया है इसे आप भी के साथ या उपर बच्चों को ऐसे ही खिलाए बच्चे बहुत ही खुज हो जाएंगे क्यों कि बच्चों को रोज रोज एक ही नास्ता-क खाने में ब तक इसी तरह घर का बना हुआ हेल्दी खाईए हेल्दी रहिए थैंकि सो मच पर वाचिंग